तो दोस्तो आप भी portrait photography की जो दीवा ने हो और आप especially Samsung का smartphone जो buy कर रहे हो वो भी Samsung Galaxy M55 तो थोड़ा बहुत रूख जाओ मेरे बाई बिकोज आज मैं करने वाला हूँ Samsung Galaxy M55 का portrait photography यानि कि आज हम सीफ और सीफ पोट्रेट फोटोग्राफिए ही क्लिक करने वाले अगर आप भी सोच रहे कि इसका portrait photography कैसी है आपको वीडियो देखना है तो यह वीडियो स्पेशली आपके लिए तो प्लीज वीडियो को भी ना स्क तो दोस्तों यह हमारे पास Samsung Galaxy M55 और यहां पर आपको ट्रीपल रीर क्यामरा सेटप देखने को मिल जाता है जहां पर प्राइमरी क्यामरा लगा हुआ है 50MP का प्लस 8MP का एक अल्रावाइड क्यामरा देखने को मिल जाता है और दोस्तों बात करते हैं इससी फॉन के में के पिक्सल का सेलफी के मारा देखने को मिल जाता है तो जैसी फॉन का आप के मारा एप ओपन करते हो तो आप आपको काफी सारे options देखने को मिल जाता है बट आज हम सिर्फ यूज़ करने वाले है portrait options और portrait photography ही क्लिक करने वाले है और मैं बता दू कि यहांप आपको कोई पोट्रेट वीडियो का options नहीं मिलता है इस फॉन के अंदर only for portrait photography ही क्लिक कर सकते हो और वीडियो के लास्ट में में मेरे opinion भी देने वाला हो कि मुझे परसनल इसका portrait photography कैसी लगी तो आई ते देखते कुछ photo sample झाले है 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 झाल तो दोस्तों अभी जो अपने फोटो सेंबल देखें मैंने इसी सेंपसंग गलेक्स M55 के वे फ्रेंट और रियर कैमेर को यूज करते हुए क्लिक किये थे तो गाइज आपको इसका पोट्रेट फोटोग्राफिक कैसी लगी कमेंट सेक्षिन में अपना फीडबैक जरूर दीजेगा और जो सो बात करते हैं मेरे परस्नल ओपिन्यान की तो नो डाउट यार इसका पोट्रेट फोटोग्राफिक बहुत ही सही है अगर आप इस कर लो क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ थैंक्स वाचिंग जैसे वीडियो में इतना ही दोस्तों धेंक्यू सो मच बाई बाई फ्रेंड्स